तो चलिए बेटा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं हमारे पास, वो है Collision Theory. ठीक है, क्या कहती है Collision Theory कि जब भी आपके पास दो रिएक्टेंट से आप प्रोडक्ट बनाना चाहते हो तो सबसे पहला तो ये जरूरी है कि उन रिएक्टेंट का आपस में टकराना, ठीक, फिर एक इफेक्टिव एनर्जी के साथ टकराना जरूरी है। पहले तो टकराना जरूरी है, फिर एक इफेक्टिव एनर्जी के साथ टकराना जरूरी है, ताकि हम उस कोलिजन को इफेक्टिव कोलिजन बोल सकें। तो इफेक्टिव कोलिजन क्या होंगे? The collisions in which products are formed they are known as effective collisions बोले जाएंगे। अब कोलिजन तो हर लाखों कोलिजन हो रहे होंगे मॉलिक्यूल के तो आपस में, लेकिन सभी प्रोडक्ट थोड़ी ना बना रहे हैं। जिनकी एनर्जी थ्रेशोल्ड एनर्जी से ज्यादा होगी वही हमारे पास क्या बनाएंगे, ठीक है। तो Collision Theory क्या कहती है हमारे पास कि जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है बेटा, क्या होता है हमारे पास rate of reaction, that is dx by dt, dx by dt minus x, मैं यहां पर रिएक्टेंट कंसीडर कर रहा हूं, ठीक है, वो डिपेंड करता है बेटा कोलिजन फ्रीक्वेंसी पे, Z A B, Z A B is collision frequency. Collision frequency का मतलब बेटा एक सेकंड में कितने कोलिजन्स हो रहे हैं, भाई जितने ज्यादा कोलिजन होंगे उतने ज्यादा ही प्रोडक्ट बनने की पॉसिबिलिटीज हैं या फिर नहीं है, बोलिए बेटा है या नहीं है, ठीक है। और इनटू में डिपेंड करता है ई की power minus E A by R T पे। ये क्या थे बेटा, ये थे हमारे पास इफेक्टिव कोलिजन्स, इफेक्टिव कोलिजन्स पे डिपेंड करता है, ठीक है, नंबर ऑफ कोलिजन्स पे डिपेंड करता है, कोलिजन फ्रीक्वेंसी पे, और इफेक्टिव कोलिजन्स पे क्या करता है हमारे पास डिपेंड करेगा, किस पे डिपेंड करेगा, इफेक्टिव कोलिजन्स पे डिपेंड करने वाला है, ठीक है। चलें तो यहां पर मैं आप रेट लिख सकता हूं बेटा, मेरे पास यहां पर Z A B, Z A B क्या Collision फ्रीक्वेंसी, ए और बी के बीच में कोलिजन कितने हो रहे हैं वो है ये, इनटू में ई की power minus E A by R T, ठीक। फिर बोल्ट्जमैन बोला कि भाई इसकी जगह एफ लिख दो ना आप, एफ, तो जेड ए बी इनटू में F, where F is Boltzmann factor, Boltzmann factor बोलते हैं इसको, बोल्ट्जमैन फैक्टर। इसकी वैल्यू किसके इक्वल आएगी, ई की power minus E A by R T के इक्वल आएगी, ठीक है। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है आपको, कोई भी प्रॉब्लम यहां तक तो होनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो हाल फिलहाल यहां तक हम पहुंच चुके हैं, ठीक है, कि R is equals to Z A B into E की power minus E A by R T. तो इनके क्लियर होने चाहिए मीनिंग आपको। जेड ए बी का मतलब है ए और बी के बीच में कितने कोलिजन हो रहे हैं, मतलब कोलिजन फ्रीक्वेंसी क्या है। ई की power minus E A by R T है number of effective collisions, rate है जो रेट ऑफ रिएक्शन उस पर डिपेंड करेगा ही करेगा हमारे पास, कौन डिपेंड करेगा हमारे पास, रेट ऑफ रिएक्शन। फिर Collision Theory कहती है कि एक नया फैक्टर है जिस पे रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है, और वो नया फैक्टर और आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, यहां पर इंक्लूड करना पड़ेगा। देखते हैं वो क्या है नया फैक्टर, समझिए आप लोग भी। अब मान लीजिए बेटा, ध्यान से समझिए इस बात को, ये है N double bond O O और ये है N double bond O O, ठीक है। एक और एग्जांपल ले रहा हूं मैं यहां पर, N double bond O O, अब N double bond O O, ठीक है, ठीक है। एग्जांपल से समझाऊंगा भाई मैं आपको, बहुत अच्छे से क्लियर करवाएंगे।
मान लो ये है, ये दोनों चीजें स्पेस में घूम रही है और इनको प्रोडक्ट बनाना है। बताओ जब ये ऐसे कोलिजन करेंगे तो प्रोडक्ट बनेगा? ये भिड़ेगा? नहीं, भिड़ रहा नहीं, प्रोडक्ट बना। तो क्या ये इफेक्टिव कोलिजन है? नहीं। अच्छा, क्या ये ऐसे करेंगे तो इफेक्ट करेगा? नहीं, इधर भिड़ना चाहिए, इसको इधर भिड़े, भिड़ेगा तब प्रोडक्ट मानेंगे। बताओ ये कोलिजन इफेक्टिव है? नहीं। ये कोलिजन इफेक्टिव है? नहीं। ये कोलिजन इफेक्टिव है? नहीं। क्या ये कोलिजन इफेक्टिव है? हाँ। बताओ चार तरह के कोलिजन हुए, एक, दो, तीन और चार। उनमें से एक तरह का कोलिजन ही इफेक्टिव है। क्यों? क्योंकि इस कोलिजन में इनकी जो ओरिएंटेशन है ना स्पेस में बेटा, ओरिएंटेशन वो प्रॉपर है। ओरिएंटेशन देखो, इसको इस साइड में चलना था, इसको इस साइड में, ओरिएंटेशन प्रॉपर है ना। अब ओरिएंटेशन प्रॉपर थी नहीं, इसका मुंह उधर, इसका मुंह उधर, तो ओरिएंटेशन तो प्रॉपर है ही नहीं। तो Orientation Factor पे भी डिपेंड करता है। तो बोलिए NO2 और NO2 मिलकर बेटा यदि प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, ये वाला प्रोडक्ट देखना, ये वाला product N double bond O dative bond O N N N double bond O dative bond O, तो यदि ये, ये प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो बोलो नाइट्रोजन को नाइट्रोजन से टकराना जरूरी है या नहीं है, तभी तो प्रोडक्ट बनेगा। क्या यहां प्रोडक्ट बनेगा ये वाला? नहीं, यहां बनेगा, क्योंकि यहां पर ओरिएंटेशन सही है। क्या सही है बेटा? यहां पर ओरिएंटेशन सही है, यहां पर ओरिएंटेशन सही नहीं है, इसलिए यहां पर प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो एक नया फैक्टर आ गया बेटा यहां पर, वो आ गया है Orientation Factor पे भी डिपेंड करता है, और उसको Orientation Factor को नाम दिया गया पी। तो इसका मतलब जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा अब हमारे पास Orientation Factor पे डिपेंड करता है, कोलिजन फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन्स पे डिपेंड करता है। तो अब फाइनल इक्वेशन हमारे पास ये आ गई है रेट ऑफ रिएक्शन की, यही Collision Theory बोलना चाहती थी। तो बताओ इसको अरेनियस इक्वेशन के साथ कंपेयर करना बेटा हमारे पास वो क्या थी, ए, ठीक है, K is equal to A E की power minus E A by R T थी या नहीं थी, ई ए बाई आर टी तो एज इट इज, तो इसका मतलब ए की वैल्यू किसके इक्वल आ गई हमारे पास, P into Z A B के इक्वल आ गई या नहीं आ गई, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। यहां पर Collision Theory हमारे पास क्या होती है बेटा, कंप्लीट होती है। कोई न्यूमेरिकल Collision Theory में बेसिकली नहीं पूछा जाएगा, ये एक एक नंबर की टर्म पूछ लेते हैं भाई, ए बाई आर टी का मतलब क्या है, ए का मतलब क्या, जेड ए बी का मतलब क्या है, पी का मतलब क्या है, ये एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Orientation Factor क्या होता है ये भी पूछा जा सकता है। आई होप आपको क्लियर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो चलिए बेटा लास्ट में रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन की तरफ आ जाते हैं। ये छोटा सा टॉपिक है, डिटेल में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो जो रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन होते हैं बेटा, कोई एलिमेंट टूट कर नया एलिमेंट बना लेता है, जैसे कार्बन 14 है बेटा, बस सी फोर्टीन है, वो धीरे धीरे हमारे बॉडी में डिकम्पोज होता रहता है। स्ट्रोंटियम वगैरह एलिमेंट है, ये जो हैवी एलिमेंट है जो रेडियो एक्टिव होते हैं वो ब्रेक होते रहते हैं। वो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करते हैं बेटा। किसको फॉलो करते हैं? फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में, वही एक्सप्रेशन आ जाएगा हमारे पास K two point three zero three log of N naught का मतलब है बेटा initial number of molecules, initial number of molecules या फिर एटम किसके, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के, ठीक है।
एनटी का मतलब है बेटा बचे हुए, किसी टाइम टी पे बचे हुए मॉलिक्यूल्स या फिर एटम्स किसके, रेडी इसके जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है उसके, ठीक है। तो सेम एक्सप्रेशन है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, हाफ टाइम भी सेम निकलेगा। यहां पर एक एवरेज लाइफ, एक नया पॉइंट आ जाता है एवरेज लाइफ, कि जो रेडियो एक्टिव डिके वाले सब्सटेंस है उनका एवरेज लाइफ यदि आपको निकालने तो उसको टाउ, इसको टाउ बोलते हैं, टाउ, ठीक है। तो वन बाई के होगा, वन बाई के का मतलब के की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, के की वैल्यू होती है बेटा zero point six nine three divide by T one by two, ठीक है। तो वन बाई के क्या हो जाएगा, वन बाई के, तो इसका उल्टा कर दो, T one by two zero point छह सौ तिरानवे, तो one by zero point six nine three की वैल्यू आ जाएगी वन पॉइंट फोर फोर फोर, तो इंटू में टी वन बाई टू, तो ये एक्सप्रेशन ये लास्ट में आ गया हमारे पास एवरेज लाइफ का। तो चलिए एक न्यूमेरिकल रेडियो एक्टिविटी से भी कर लेते हैं। तो चलिए बेटा ये क्वेश्चन सोल्व कर लेते हैं हम। कहते हैं कि ड्यूरिंग न्यूक्लियर एक्सप्लोजन कहीं पर न्यूक्लियर बम फटा तो उसमें से स्ट्रोंटियम 90 निकला। कौन निकला बेटा? स्ट्रोंटियम 90 हमारे पास निकला, वहां से रिलीज हुआ कौन? स्ट्रोंटियम 90, ठीक है, जिसका मास 90 है। और उसका जो एक माइक्रोग्राम है एक बच्चे की हड्डियों के अंदर चला गया, जहां पर बम फटा वो वहीं पर एक बच्चे ने जन्म लिया होगा उस टाइम पे, और उस बच्चे की हड्डियों में उसका एक माइक्रोग्राम चला गया उस बच्चे के अंदर। उस जो स्ट्रोंटियम की आधी लाइफ है बेटा टी वन बाई टू है, वो कितना है? 28.1 साल। आपको बताना है 10 साल के बाद उस बच्चे की हड्डियों में कितना स्ट्रोंटियम रह जाएगा, और जब वो 60 साल का हो जाएगा तो कितना स्ट्रोंटियम रह जाएगा, ठीक है। तो बेटा टाइम नहीं निकाला मैं, तो एक्सप्रेशन देखते हैं, T equal to two point three zero three divide by K log of initial concentration होती थी यहां पर, और यहां पर क्या होती थी? फाइनल कंसंट्रेशन, ठीक है, बची हुई, सॉरी बची हुई कंसंट्रेशन। बताइए टाइम शुरू में कितने साल है? 10 साल, तो शुरू में तो आगे बेटा यहां पर टाइम की तो वैल्यू आ गई टी, टाइम की वैल्यू आ गई 10 साल, 2.303 बेटा। के की वैल्यू क्या निकलेगी बेटा? ठीक है, के की वैल्यू बेटा हमें पता है कि जो टी वन बाई टू होता है वो होता है zero point six nine three divide by K first order के लिए, तो के की वैल्यू आ जाएगी बेटा zero point six nine three divide by T one by two. T one by two कितना देर का बेटा इसका? आधी साल, 28.1 साल, 28.1 साल, ठीक है। तो के की वैल्यू आ गई zero point six nine three divide by अट्ठाईस पॉइंट एक, अट्ठाईस पॉइंट एक चला जाएगा बेटा ऊपर, ठीक है। लॉग ऑफ बेटा इनिशियल कंसंट्रेशन देखिए कितनी बची हुई थी, तो देखिए भाई जल्दी से जल्दी से जल्दी से इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी थी उसकी, तो इनिशियल कंसंट्रेशन थी बेटा वहां पर वन माइक्रोग्राम, वन माइक्रोग्राम, बची हुई कंसंट्रेशन आपको निकालनी है। तो इस एक्सप्रेशन को मैं इधर रख लेता हूं, that is log of one by eighty को इधर रख लेता हूं, बाकी सब कुछ अड़ंगा बड़ंगा उस साइड में, दस into zero point six nine three ऊपर चला जाएगा, ये दस के ये डिवाइड में चला जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, अट्ठाईस पॉइंट एक कहां पर आ जाएगा बेटा? नीचे आ जाएगा, ठीक है, कहां पर आ जाएगा बेटा? नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको क्या कर लेंगे, सोल्व कर लेंगे, ठीक है। तो इसकी यहां वैल्यू लग जाएगी log m minus log of n is equal to this value, Equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, ये वैल्यू आ जाएगी ना जो बचेगी हमारे पास, ठीक है। तो लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है बेटा, तो ये माइनस का साइन इधर आ जाएगा, तो log of A T equal to minus of ये वैल्यू, डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो गया, छह सौ तिरानवे सौ डिवाइड में दो तीन जीरो तीन अट्ठाईस एक, इसकी डेसिमल ऊपर चली जाएगी, तो ये हो जाएगा बेटा दस, क्या हो जाएगा यहाँ पर दस हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पर सोल्व करेंगे तो minus zero point one zero seven एक लॉग ऑफ ए टी। तो यहाँ पर ए टी की वैल्यू कैसे आ जाएगी बेटा, एंटी लॉग, एंटी लॉग इसकी वैल्यू, तो आंसर आ जाएगा यहाँ पर कहते हैं जीरो पॉइंट सात आठ एक चार माइक्रोग्राम, इतना आंसर आ जाएगा बेटा जीरो पॉइंट सात आठ एक चार माइक्रोग्राम। तो कहने का मतलब है इस तरह के एक्सप्रेशन आपको इस तरह से सोल्व करने होते हैं क्वेश्चन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन किसी भी तरह का कहीं से भी आ सकता है, तो आप सोल्व कर लेंगे। I hope, I hope आप रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन के न्यूमेरिकल सोल्व कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे पास ये चैप्टर क्या होता है बेटा, कंप्लीट होता है। बहुत लंबी जर्नी रही भाई, यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली ढाई घंटे के आसपास हमें हो गए हैं, ठीक है। लेकिन अभी वाइंड अप नहीं कर रहे हम इस लेक्चर को, कुछ न्यूमेरिकल्स मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवा रहा हूं, वो जरूरी है ताकि ये पूरे का पूरा जो हमने पढ़ा है वो रिवाइज हो जाए एक बार। तो चलिए बेटा इन दोनों क्वेश्चंस की प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करते हैं। आपको इक्वेशन दी गई है ये, इस इक्वेशन के लिए इनमें से कौन करेक्ट है हमें ये चूज करना है। तो भाई बी के डिवाइड में टू आना जरूरी है ना, शुरू में किया था बिल्कुल शुरू में। बी के डिवाइड में टू है नहीं है, बी के डिवाइड में टू है, बी के डिवाइड में टू है, तो बी और सी में से देखते हैं कौन सा आंसर होने वाला है। ए के डिवाइड में वन रहना चाहिए, वन है, वन है, सेम है, ये भी सेम है, तो यहां तक के तो ये दोनों के दोनों ऑप्शन सेम है, चेक कर लीजिए आप भी, कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा फिर रेट क्या होना चाहिए, रेट हमारे पास होना चाहिए बेटा के ए की पावर वन बी की पावर टू, देखो बी की पावर टू ए की पावर होनी चाहिए वन, तो बोलो यहां ए की पावर टू दे रखा है तो ये ऑप्शन कट गया बेटा, आंसर आ जाएगा बेटा सी। क्या आ जाएगा आंसर सी, कोई दिक्कत तो नहीं है? यस बिल्कुल बिल्कुल। अब ये एक्सप्रेशन दे रखा है आपको, इसके लिए आपको इक्वेशन बनानी है भाई, क्या बनानी है इक्वेशन, तो जिनके आगे माइनस है वो है रिएक्टेंट, तो बेटा इसके आगे माइनस है रिएक्टेंट है ये, तो कौन है बी, देखो डिवाइड में वन लिखा तो आगे आ जाएगा one plus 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 plus, ये इसके आगे माइनस है ये रिएक्टेंट है, लेकिन थ्री डी आएगा बेटा, क्या आएगा थ्री डी गोज टू, समझ पा रहे हो ना चीजों को सर? बिल्कुल। जिसके आगे प्लस है बेटा वो प्रोडक्ट है, तो two C, two C plus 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 plus, जिसके आगे प्लस है वो तो फोर ए, फोर ए, ये एक्सप्रेशन ढूंढ लीजिए बेटा कहां पर है बेटा, ठीक है, B plus three D, B plus three D, B plus three D, तो ऑप्शन बी आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा? बी। चलिए नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। तो चलिए बेटा कोशिश करते हैं दो क्वेश्चन सोल्व करने की। आपको दिया गया है A plus two B goes to six C plus D, D A by D T, मतलब ए के टूटने का जो रेट है वो इतना है, आपको बी के टूटने का रेट बताना है। तो स्टोकियोमेट्री से सीधा कंपेयर करके निकालेंगे, सीधा कंपेयर निकलेंगे। ए से डबल टूटता है बी, ए के दो मोल टूटेंगे तो बी के चार टूटेंगे, ए के चार टूटेंगे तो बी के आठ टूटेंगे, ए के कितने टूट रहे हैं बेटा इतने, तो बी के इससे डबल हो जाएंगे बेटा, दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो five point two into ten की पावर माइनस टू आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं है।
नेक्स्ट आपको ये इक्वेशन दे रखी है, ये वैल्यूज दे रखी है आपको, के वन के टू के थ्री के बीच में रिलेशन फाइंड आउट करना है आपको। तो एक तो डायरेक्ट आप ऑप्शंस हटाना सीखो। देखो क्या के टू कभी थ्री के टू के इक्वल हो सकता है? के टू थ्री के टू के इक्वल नहीं, तो ये तो गया। क्या के टू थ्री के टू के इक्वल हो सकता है? नहीं, तो ये भी गया भाई, ये भी गया, ठीक है। आते हैं अब दो ऑप्शंस में से एक ऑप्शन बच गया हमारे पास, चलिए सोल्व करते हैं इसको। तो इसके लिए एक्सप्रेशन लिखे तो हमारे लिए लिखा जाएगा minus one by two D A by D T is equals to D B by D T is equals to D C by one by three D C by D T, ये लिखा जाएगा, ठीक है, one by two D by D T, ठीक है। तो बोलिए भाई डी बाई डी टी की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, के वन ए स्क्वायर, तो one by two K one A square हो गया, is equal to, is equal to, is equal to, हाँ D B by D T, D B by D T, K two A square, ये आ गया बेटा हमारे पास के टू ए स्क्वायर आ गया, कोई दिक्कत नहीं। फिर हमारे पास D C by D T, D C by D K three A square, तो one by three K three A square हो गया बेटा, ए स्क्वायर तो सभी में से ओमिट हो जाएगा, ठीक, तो क्या बच गया one by two K one equal to K two equal to one by three K three, ठीक। तो चेक करिए आंसर कौन सा बेटा, डी आंसर है, कौन सा आंसर है, डी, तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा डी। हैंस आप सोल्व कर पाए हैं इसको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। तो चलिए बेटा ये दो न्यूमेरिकल्स और सोल्व करते हैं। चलिए पहले वाले न्यूमेरिकल को देखते हैं। How is the rate of appearance of the underlined product related to the rate of disappearance of underlined reactant. Underlined product हमारे पास ये है, अंडरलाइंड रिएक्टेंट ये है, तो इनके बीच में क्या रिलेशन होगा भाई, इसके नीचे तो आएगा वन और इसके नीचे क्या आएगा थ्री, तो देखो कहां कहां पर वन है थ्री नहीं है, तो ये गया, यहां उल्टा कर दिया इन्होंने, ये नहीं होगा, वन इसके नीचे है थ्री इसके नीचे, तो आंसर आ जाएगा बेटा हमारे पास सी आंसर आ जाएगा। कर लेंगे, I hope की कर लेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है the molecularity of a complex reaction given below is. ये कोई कॉम्प्लेक्स रिएक्शन आपको दे रखी है, इसकी आपको मोलिकुलरिटी बतानी है। अब कई बच्चे यहां पर मार खाने वाले हैं, वो क्या मार खाने वाले हैं यहां पर, देखिए वो सोचेंगे सर दो ही मॉलिक्यूल है, दो मोलिकुलरिटी हो जाएगी। नहीं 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 नहीं, you are given that it is a complex reaction. कैसी रिएक्शन बेटा, कॉम्प्लेक्स, बट कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए हम मोलिकुलरिटी को डिफाइन नहीं कर सकते हैं, तो molecularity can not be defined for this reaction, हम नहीं डिफाइन कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए बेटा न्यूमेरिकल सोल्व करते हैं, ये दो न्यूमेरिकल और करेंगे, ठीक है। आपको ए और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर बताना है, यहां पर भी ए और बी के रिस्पेक्ट में क्या बताना है बेटा, आपको ऑर्डर बताना है। तो चलिए शुरू में ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर बताए, बी के रिस्पेक्ट में, तो ए कांस्टेंट हो गया, ए कांस्टेंट ए कांस्टेंट, तो ये कितने टाइम हो रहा है बेटा, दो गुना, दो गुना, रेट भी दो गुना है, तो बताइए बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर आ गया बेटा वन आ गया, दो गुणे का यदि दो गुना होता है तो ऑर्डर वन होता है। चलिए दूसरी पे इसको कांस्टेंट कर दो, ये दो गुना तो ये भी दो गुना, देखो ये दो गुना ये भी दो गुना, तो ए के रिस्पेक्ट में भी ऑर्डर आ गया वन, तो ए के रिस्पेक्ट में और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर वन वन आ गया, तो ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आ गया हमारे पास टू आ गया है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे चलते हैं, ए और बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर बताना है और ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन भी हमें बताना है। तो चलिए ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर फाइंड आउट कर लेते हैं पहले। तो बी की कंसंट्रेशन कांस्टेंट करनी पड़ेगी, तो ये रही भाई बी की कंसंट्रेशन कांस्टेंट, पैंतीस पैंतीस हो गई। तो बोलिए ए कितने गुणा हो रहा है बेटा, दो गुणा, और रेट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। देखो दस है, ये भी दस आ गया, तो ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर आ गया बेटा हमारे पास जीरो। तो अब बताते हैं बी के रिस्पेक्ट में बेटा, तो ए की कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए बेटा, कांस्टेंट होनी चाहिए। तो देखो फर्स्ट और लास्ट में ए की कंसंट्रेशन कांस्टेंट हो रही है ना, देखो ए की कंसंट्रेशन कांस्टेंट, तो आप रेट पे इफेक्ट देखो कितना पड़ रहा है, आठ गुणा, आठ गुणा, तो ये तो कांस्टेंट है देखो फर्स्ट और लास्ट में, ठीक है। अब ये देखो बी का फर्स्ट और लास्ट में क्या हो रहा है, देखो बी दो गुणा, अरे देखो यहां तो ए तो कांस्टेंट हो गया, बी दो गुणा हो रहा है, रेट आठ गुणा हो रहा है, तो दो की पावर में कितनी करूं कि आठ आ जाए, तो बेटा तीन आएगा, तीन आएगा, तो बी के रिस्पेक्ट में ऑर्डर आ जाएगा तीन, ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर आएगा zero, overall order of reaction कितना आ जाएगा हमारे पास, थ्री आ जाएगा। तो इस तरह से आज हमारे पास यहां पर केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर क्या होता है, कंप्लीट होता है।